पुरानत ही इसकी बात है सीख रहा है, ठीक, परिष्टों की अनेक लोग के महफिल में है, सही, चलें जी, दौा हमें आद रखिएगा, अपने आपको भी, तब अपने साथियों स्टूडेंट्स को भी, कि सब मस्तकिल मिजाजी के साथ, इस्तिकामत के साथ आप सब को पढ़ाते भी रहें और सब पढ़ते भी रहें, और जो की सवाल हो, इंशालों को हम नेक्स क्लास में टैफर करेंगे, वो आपकी नेक्स क्लास का टाइम हो जाएगा, ऑनलाइन टीचर आपका वेट कर रहोंगे Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuhu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuhu साथमी हदीथ से अपनी क्लास का आगात कर रहे हैं मेरी हवास सही आ रही है? अवास आ रही है मेरी? तक रहाँ आपका आपके रहे हैं जी तो हम एक अजीम हदीश से जो इस किताब की साथमी हदीश है और यह दीश सही बुखारी किताब अलवुदू के अंदर मौजूद है और सही मुस्लिम किताब उत्तहरा के अंदर यह दीश मौजूद है यह दीश है अन हुमरान मौला उस्मान अन हुमरान मौला उस्मान हुम्रान जो है ये उस्मान बिन अफ़ान रदियल्लाहु तालानों के मौला है मौला मौला का मतलब क्या है मौला जो है बहुत सारे मानी के लिए इस्तिमाल होता है उन में से एक माना अजाद करदा गुलाम है मौला अजाद करने वाले को भी कहते है और जिसे अजाद कर दिया गिया हो उसे भी मौला कहते है यहां हुम्रान जो हैं अजाद होने वाले मौला है और इनको अजाद करने वाले कौन है इसमान रदियल्लाहु तालानों इसको निस्बते वला कहते है अर्भी में से निस्बत वला कहते हैं वला, बाउ, लाम, अलिक और हम्जा जब कोई इसन किसी को अजाद कर देता है न खुलामी से तो वो अपने जिन्दगी भर और उसके बाद भी उसकी जब भी निस्बत की जाएगी उसके मालिक की तरफ की जाएगी उसके फुलाने से अज़ाद की ज़ाद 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 क दो बेटिया इनके निकाह में दी रुखया रुम्मे कुल्सूम और दूसरी बेटी के इंतिकाल के बाद जब आपने अफसुर्दा देखा तो परमाए उस्मान अगर मेरी और बेटी भी होती तो मैं तेरे निकाह में दे देता है ये एखास किसी और को हासल नहीं हुआ जो असमान रदी बादी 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 बा ये जो लफज है ना वदू, विदू, वदू, पूदू, तिन तरीके से इस्तुमाल होता है जब हम सको विदू पढ़ते है ना वाऊ के कसरा के साथ ये वरतन जिसमें वुदू का komme होता है उस बरतन को कहते है विदू वाऊ के साथ जब पढ़ेंगे वदू तो वो पानी जिससे हमने वुदू करना होता है उस पानी को कहते हैं वदू और पेश के साथ वुदू जो हम करते हैं न अमल जो अमल हम कर रहे होते हैं आज़ा वुदू को दो रहे होते हैं तो उस वुदू को जो अमल हम कर रहे होते हैं नमास पढ़ने के लिए उसको वुदू कहते हैं कहते हैं ना मैं वुदू कर रहा हूँ वजू नहीं कर रहा हूँ विजू नहीं कर रहा हूँ यूँ कह सकते हैं विजू में वजू डालकर वुदू कर रहा हूँ यह जुमला ठीक है नहाव और सरफ दोनों का इलम बहुत जरूरी है सरफ से आपका अलफास की पहचान होगी और नहाव के जरी आपको एहराव की पहचान होगी किस इसम पर कौन सा एहराव है? क्योंकि एहराव से माने में तब्दीली आती है कितनी तब्दिरिया ही वह आपके सामने है कसरा पड़ा जेर पड़ी वाओ पर तो बरतन बन गया जबर पड़ी तो पानी बन गया पेश पड़ी तो वुअमल बन गया तो उस्मान बदियल्लाहु ताला ने दा मंगवाया बिवदू इन पानी बुदू का पानी अब बरतन पानी का लाया गिया ता अफ्रागा अला यदैही अफ्रागा का माना होता है उन्डेलना बरतन को उल्टाना बरतन को उन्डेला कल्डी किया और उस बरतन को उन्डेलने के बाद पानी को बहाया अला यदेही अपने हाथों पर यद एक हाथ को कहते हैं और यदेईन दो हाथों को कहते हैं तो उन्होंने पानी उंडेला पानी गिराया अला यदेही अपने हाथों पर मिन इनाईही बरतन से इना बरतन को कहते है तो बरतन से बरतन में हाथ दाखिल नहीं किया बलके बरतन को गेल्डी करके अपने हाथों उपर पानी डालकर अपने हाथों को दोया है अपने दोनों हाथों को दोया उन्होंने शलास मरां तीन बार अपने दोनों हाथों को तीन बार दोया बरतन में हाथ दाखिल किये बगएर इसकी वज़ा क्या है? वज़ा आप जान चुके हैं पहले वज़ा ये है कि डारेक बरतन में हाथ दाखिल नहीं करना चाहिए क्या पता हाथ को नजासत लगी भी हो तो जो गंदगी होती है ना बस आफकात वह नजर नहीं आ रही होती है वो होती जरूर है लेकि नजर नहीं आ रही होती है तो जब हाथ को लगी भी है और वह नजर नहीं आ रही है और जब बरतन में हाथ दाखिल कर देंगे और वो नजासत पानी को लग गई पानी नजस हो गया जब पानी नचस हो गया, क्या उससे वुदू हो सकता है? बिल्कुल नहीं, उससे वुदू नहीं हो सकता है उससे वुदू नहीं हो सकता है इसलिए क्या करना है? उस पानी को बचाने के लिए जरूरी है कि उस बरतन को उंडेला जाए, कल्टी किया जाए और उस बरतन के अंदर से पानी को हाथों पर बहा कर हाथ पो गोया गा अज़कल तर नल लगे वे, मसला ही नहीं है नल खोला और आपने अपने हाथों दो लिए, साथ कर लिए तो हाथों कितनी बार गोया, तीन बार बुज़ श्टार्ट हो चुका है यहां बिस्मिल्ला का दिकर नहीं है, लेकर सुनना साही के अंदर और अबुदाओ के अंदर सराहत मौजूद है, बिस्मिल्ला जरूरी है उश्ट का वदू नहीं है, जिसने बिस्मिल्ला नहीं पढ़िए सिरह बिस्मिल्ला पढ़नी है फिर क्या हुआ फिर अपने दाइं हाथ को दाखिल किया फिर बजू बरतन में अपने दाइं हाथ को दाखिल किया वुजू के पानी के बरतन में यह उस पानी में हाथ दाखिल किया यूं कह सकते हैं वुजू पानी को कहते हैं पानी में हाथ दाखिल किया फिर पुले की आए आप दाखिल करके मूह में पानी डाला और कुली की मजमस कैसे होता है कुली कैसे होती कुली की होती है कि आप मूह में पानी दाखिल करके इसको मूह में गुमाए इसके मूह में गुमाए अच्छा इसके लिए ये जरोरी नहीं है कि आप मोह में पाने दाखल करने के बाद अपने मौगों उपर करने के पाद गरारे करने लगा गरारे नहीं कुल्ली करने लादे इसमें ये है कि आप मौ کے उसे घुमा लृए उसके बाद नहीं है कुली की और नाक में पानी चड़ाया इस्तिंशाक पीछे गुदर चुका है पिछले अदीस में इस्तिंशाक का माना क्या था? नाक में पानी चड़ाना आप रसूल अल्ला सलम का ये दो तरह का अमल है ये जहन नशीन करना, नोट करने बड़ी हम बात है ये नभी निस्तिंशाम वुदू करते वकर अक्सर तोर पर एक चल्लू पानी का भरते उसका कुछ हिस्ता मुँ में दाखिल करते और कुछ नाक में दाखिल कर देते इसको कहते हैं वसल, बाओ, सौाद, नाम, वसल मिलाना यानि आपने एक चल्लू से मुँ और नाक में पानी दाखिल करके दो आखिल को मिला दिया है इसे वसल कहते हैं और ये अक्सर अम अले है रसुल करने तो एक चल्लू बाद आपने आदा मुँ में और आदा नाक में उसके बाद आप बाएं हाथ से नाक को जाड़ा पुली करें उसके बाद नाक को जाड़ा आगे आ रहा है वस्तन चारा और आपने नाक को जाड़ा मसमासा क्या हुआ कुली करना इस तंशा का नाक में पानी चड़ाना और इस तंशारा नाक से पानी जाड़ाना तो नाक में पानी चड़ाएं आप सीधे हाथ से लेकिन जाड़ेंगे आप उल्टे हाथ से अगर कोई शक्स अलग अलग करता है तीन दफ़ा कुली करने के बार फिर तीन दफ़ा अलग से नाक में पानी दाखिल करता है तो ठीक है ये भी ठीक है इसको फसल कहते हैं फसल अलग अलग करना कुली अलग करना और नाक में अलग पानी दाखिल करना इसे फसल कहते हैं फसल तो वसल भी जाइज है, फसल भी जाइज है, लेकिन ज्यादा आला, ज्यादा और ज्यादा अक्सर अमल ज्या है, वो मिलाक है, एक साथ करना तो देरे, इसमें पानी की बचत दीए ये अमल कितनी दफ़ा किया? तीन दफ़ा वैसे आप अगर अलग अलग करेंगे, तो छे दफ़ा पानी लेना पड़ेगा, लेकिन अगर आप एक साथ करते हैं, तो सिरफ तीन दफ़ा पानी लेना पड़ेगा, तो इसमें पानी की बचत दीए ये तीन अम्टी दफ़ा मल होगा फिर आपने अपने चेहरे को दोया, सलासन तीन बार अपने चेहरे को तीन बार दोया वज़, चेहरे को कहते हैं, और चेहरा किसे कहते हैं? सिरफ ये रुखसार? नहीं, ये पूरा चेहरा है ये पूरा चेहरा है जो सामने में नजर आ रहा है न ये पूरा चहरा है उपर से लेकर ये काम की बिलकुल किनारे के साथ से लेकर ये जो हमारी थोड़ी है यहां तक ये पूरा चहरा है इस पूरे चहरे को दोना है जो कहते हैं यू ड़ू? पानी यहां नहीं लगा यहां नहीं लगा हमें को परवाण हो दर णलगहरा तो पानीक को प्रते जाहरा है नाग पर डूंगी सामने वाले से पूरा सामने वाला हिस्सा यहारा यहाँ वजमें शामिल मा रही है, वजमें शामिल महा है इसका खिलाल है, जाड़ी रखियी है मर्दो ने जो मर्द है ना इसने दाड़ी रखिये भी है जारे मर्द की दाड़ी होती है उसने खिलार करना अल्ला के रिस्लिम की सुन्त क्या है दाड़ी में खिलार लेकिन जिसने दाड़ी नहीं रखिये वो सुन्त पर अमल कैसे करेगा आप अपनी दाड़ी के खिलाल गिया करते थे व्जूने तो जिस मर्द ने दाड़ी नहीं रखी बताएं वो सुन्नफ पर कैसे ह diplomल करेगा, इस हदेस पर कैसे सम्ल करेगा उस हदेस पर अमल करने के लिए जरूरी है कर दाड़ी रखते दाड़ी मर्द की जीनत है अर Allah RS 대한 के चेहरे का हुसन है और Allah RS की प्यारी सुन्नत है इसको रति अर्फिर एक उल्ह Κर्णत है वो Allah RS की चेहरे से महप्त की एक उकांसी करचता हुए चेहरा उक्सात्य के जैन में आता होगा जहा दारी रकना परज है यहाँ दारी रकना परज है वायदैही लल्मिर्फग categories उसके बात क्या है फिर उनुने धोय डोनो हाथ लल्मिर्फग नोजों कोहनीं समेत यदो याद रखें दोनो हाथों को दोना कोहनीं समेत कोहनी तक नहीं अगर किसी की ये कोहनी भूच्छ करा जाती है नहीं तक पानी पहुंचा है अगर ये कौनी का कुछ सीज़ करा गया तो उसका वुऑदू नहीं हुआ हमारी कौनी यां खत्म हुरी है तो हमने यह तक दोना है यह कौनी यह खत्म भी तो यह तक दोएंगे तो यह कौनी समेट दूल जाएगा तो उन्होंने दोया अपने दोनों हातों को कोनियों समेट सलासन तीन बार सुम्ह मसा है बेरासी फिर उन्होंने मसा किया सर का ये बाद जो है ना इस्तियाब का है यानि पूरे सर का मसा किया अपूरे सर का मसा कैसे किया आगे आ रही हभी हभी सही बुखारी की हभी आगे आ रही है और वो मसा करके मैं आपको बता जेता है ये मसा मर्द का भी है ये मसा वरत का भी है और वो मसा कैसे होगा अपने दोनों हाथों को ये जो मिलाए जाएगा आपने पाने लिया उस पाने को प्हेंग दी आपने उसके बाद अपने दोने हाथों को मिलाएंगे यू रखे ठीक है हमारा कान हमारे जो उटा है वो इस तरह होगा और इसे मिलाएंगे बिल्कुल इसी तरह पीछे ले जाएंगे इसे मिलाते हुए बिल्कुल पीछिये लेगे, कहां तक जहां तक बाल खतम हो गए और हमारे सर के पीछे क्या होती है जहां बाल खतम हो रहे होती हैं, उसे गुदगी कहते हैं कफा, बहां तक ले जाएंगे और फिर मिलते हुए बापस उस्सी तरह लाये बालों की परवा किये बगैर उसे यहां तक लाएंगे जहां से इत्दा की भी हो गया, उसके बाद दो अंगलियां यह लेंगे दोनों को कान के अंदर गुमाएंगे अच्छे तरीके से, मुकमल कान के अंदर से गुमाएंगे इस तरह यह गुम रही है इस तरह पूरा यह गुमाएंगे उसके बाद अंग उठे इनको कान के बिरोनी हिस्से का बाहर वाले हिस्से का यूँ करेंगे यह होगी आपका सर का मसा ठीके हन्पी के अंदर सर का अगर चौथा हिस्सा वन फोर चाल इस से कर लें चौथा हिस्सा यह इतना बस आप यू रख ले आपका मसा होगी है यह आनाव के नस्दीक शवाफे के नस्दीक दो बाल भी सर के घिले हो गया ना दो बाल भी आपका मसा होगी है लेकिन अल्ला के रसूल सर सलम का यह अमल लागी है नभी मुकर्रम सलम का अमल सही बुखारी से मुस्लिक जबीस में आगी हा रहा है जो मैंने आपको तरीका बता दिया बस यह अमल पूरे सर का मसा होगा पूरे सर का जहां से ले जाएंगे पीछे तक गुमाथे होए बिलकुर वहां से वापस लाएंगे ठीक है जहां से शूरू किया और इसके बाद दोनों प्लिए से कान का अंदर का हिस्सा और रंगुपे से कान का बाहे है अच्छा इसके बाद बिदत क्या है बिदत क्या है बिदत यह गर्दन का मसा नहीं रहता है इस से वुदू बर्बाद हो जाता है इस से वुदू मसनू नहीं रहता अल्ला के रिस्ट सेलम की किसी भी सही हदीश में उल्टे हाथ का और गर्दन का मसा नहीं है और रसुल उल्लास सलम जी किसी भी सही हदिस में इस मसे के लावा मसे का कोई और तरीका नहीं है यह मसे का तरीका इल्ला यह कि आपने पगड़ी पहने है फिर हदिस में एक तरीका यह कि आप सिर्फ पिशानी का मसा करने एक हाथ से या पिर पगरी का मसा करना, या पिर दोनों करना उसके वजाओ भी आगया आजा ठीक हो गो, यह मसा मर्द ने भी एविद्हे मिरे, आर अगया है और अगया जाहिर जाहरे वजुदू अपने महरें की मौझूद्गी में कर सकती है शोर के साथ कर सकती है या तन्हा कर सकती है गहर मर्द के सामने वो वदू नहीं कर सकती उसके बाजू का नंगा होना उसके चैरे का नंगा होना और पिर उसके पाउं का नंगा होना उसके बाल का ये गहर मना से ये गहर मना से फिर क्या किया तो मगासला किलता रिजलेही फिर उनों में दोए अपने दोनों पाओं खिल्टा का मना दोनों रिजल पाओं को कहते हैं अपने दोनों पाओं को धोया अजीस में आगे मौझूद है इला काबईन पुरान में मौझूद है काबईन टखनों समेच इसमें एड़ी भी शामल है इसमें टखने भी शामल है अगर हमारे टखने नजर आ रहे हुए खुश्क पानी नहीं लगा टखनों को या एड़ी को उसका वुदू नहीं है जब वुदू नहीं है तो उसकी नमाज भी नहीं है तो इसके बड़ा ख्याल लखना होगा बहुत जादा इहत्याद करने की जड़ूरत के तुम्ह काल, फिर इसमान रदी अल्हाद में वजू करने के लाद परमाया, राइतु नभी असलम, मैं नभी असलम को देखा, तवद्धा, उन्होंने वजू किया था, नहवा वजू यहादा, मेरे सुदू की तरह, जैसे मैंने किया, सेम इसी तरह वजू किया, वकाल, और फरमाया, अल्लह की रिसुलम में ये भी फरमाया था, मन तवद्धा नहवा वजू इहादा, जो शक्स मेरे इस वजू की तरह वजू करता है, जिसने वजू किया, मेरे इस वजू की तरह, सेम इसी तरह वजू किया, सेम इसी तर पर दो रकात नमास पड़ी इन दो रकात नमास पड़ी इन दो रकात में अपने दिल से कोई बात नहीं की इसने यानि सोचो बिचार, ख्यालात, तसबुरात, ख्यालात में गुम नहीं हुआ वो, बड़ी तवज्जो के साथ दो रकात नमास पड़ी, अपने नफस के साथ इसने बातें नहीं की, मशगूल नहीं हुआ, वसाविस में ख्यालात में मसरूप नहीं हुआ, उसकी पूरी वुझू दो रकात से क्या हुआ जिन्दगी के इस वे सब्या गुनाथ माफ होगा सारह गुनाथ माफ हो माफ हो सबीरागुनाथ तोबह से इंच इंच जा अधि वुझू की पज्छीलत चु्हा य। नभी लазд अष्लाबेन कहा पॉर्मान है कोई हाद दोता है, हाद में जतने भी गुना थे, सारे मिट गए, फुली करता है, मूँ से बुराइयां की, नाक से बुराइयां की, आंक से बुराइयां की, कान से बुराइयां की, चेहरे से कोई बुराइय की, सर से कोई बुराइय की, पाउं से कोई बुराई थी तो उसके इस वुजू से अल्ला रभुलिजद उसे पूरे के पूरे वुजूद को गुनाओं से पाक साफ कर लेता फिर नमाज पढ़ने से उसके दरजात बुलंड दो परद नमाज पढ़ता है, सुनने पढ़ता है अल्ला तल्ला उसके आमाल में, उसके दरजात में उदाफा फर्माता रहा है, इतना आजीम अमाल आई है ये तो अपने पड़ी, इसका तर्जमा और उसका मफ्रूम भी समझ लिए आपने अब हम आते हैं मसाइल की तरफ चंद एहम तरी मसाइल वो आपकी खिद्बत में पेश करते हैं नमबर एत बरतन वुजू करने के लिए वुजू करने के लिए बरतन में हाथ दाखिल करने से पहले तीन दफ़ा हाथ को दोना जरूरी है अगर आप बरतन में हाथ दाखिल करके वुजू करना चाह रहे हैं तो पहले पानी को लेकर तीन दफ़ा अपने हाथों को दोना जरूरी है बज़ा आप जान चुके हैं करी नजास्त ना लगी हो ताके पानी खराब नबर दू वुजू करते वक्त दाएं आजा को पहले दोना है दाएं हाथ दाएं बाजू दाएं पान्ट ठीक है जो आजा डबल है उनके बारे में पहले दाएं जानी फिर बाएं जानी और जिनका दोना एक साथ है तो जारा जैसे चेहरा है वो एक साथ ही दुलेगा, मसा एक साथ ही होगा, कुली एक साथ ही होगी नाक पानी एक साथ ही दाखिल होगा या मुराद हाथ का दोना, बाजू का दोना और पाउं का दोना तो आजा में दाएं जाने को पहले दोया जाएगा नमबर तीन तर्तीब के साथ फुली नाक पे पानी चड़ाना फिर उसे जाड़ना इस अमल पे ख्तियार किया जाएगा तर्टीब के साथ इस अमल पे ख्तियार किया जाएगा यानि फुली करना नाक पे पानी चड़ाना और फिर नाक को जाड़ना और यह अमल तीन बार किया जाएगा फुली भी तीन बार और नाग में पानी चढ़ाकर इसे जानना भी तीन बार नमबर चार नमबर चार एक चलू से अलग अलग करना भी जायज है मुकम्मल चहरे को तीन बार दोया जाएगा मुकम्मल चहरे को तीन बार दोना मसनून है चहरा चैरा किसे कहते है ये सवाल है पिश्यानी के बालू की जड़ों से लेकर चैरा पिश्यानी के बालू के जड़ों से लेकर ठोड़ी तक उते होड़ी कहता है और एक कान से दूसरे कान तक यह चेहरा है नंबर छे दोनों हातों को कोहनी हो समेथ तीन बार दोया जाएगा दोनों हातों को कोहनी हो समेथ तीन बार दोया जाएगा सर का मसा सिर्फ एक बार किया जाएगा सर का मसा सिर्फ एक बार किया जाएगा जिसका तरीका ये है अपने दोनों हाथों को पेशानी के शुरू से अपने दोनों हाथों से पेशानी के शुरू से आखास किया जाएगा और सर के पीछे बुद्धी तक या बालों की इंतिहा तक ले जाया जाएगा अपने दोनों हाथों को दोनों हाथों से पेशानी के शुरू से आखास किया जाएगा और अपने बालों की इंतिहा तक जहां बाल खत्म हो रहे हैं इंतिहा तक या गुद्धी तक ले जाया जाएगा फिर दोनों हाथों को पिशानी तक वापस लाया जाएगा दोनों हाथों को पिशानी के शुरू तक दुबारा वापस लाया जाएगा फिर शहादतें दोनों उंगलियों शहादत वाली दोनों उंगलियों से कान के अंदरूनी हिस्से का मसा किया जाएगा शहादत की दोनों उंगलियों से कान दोनों कानों के अंदरूनी हिस्से का मसा किया जाएगा और अंगुठे से कान के बाहर वाले हिस्से का मसा किया जाए बेरोनी हिस्से का तो यह मस्से का तरीका था इसके बात मसला है अगला मसला है नमास के लिए बुदू शर्त है बगेर बुदू के नमाज नहीं होती नमास के लिए बुदू शर्त है बगेर बुदू के नमाज नहीं होती नमास के लिए बुदू शर्त है इसके बाद मसला है मुकम्मल वुदू गुनाहों की माफी का सबब है मुकम्मल वुह गुनाहों की माफी का सबब है अगर उनके चतन मेरे गुना माफ हो जाएं सगीरा गुना तो वुजू अच्छे तरीके से कर ले वुजू और नमास अगला मसला वुजू और नमास मुकमल तवज्जो के साथ वुजू और नमास मुकमल तवज्जो के साथ और इखलास के साथ अदा करने से तुना भी माफ होते हैं और दराजाद भी बुलंद होते हैं तुना भी माफ होते हैं और दराजाद भी बुलंद होते हैं आखरी मसला ये है वुजू से सगीरा गुना माफ होते हैं कबीरा गुना बगैर तुबा के माफ नहीं होते हैं वुजू से सगीरा गुना माफ होते हैं कबीरा गुना के लिए तुबा जबनी है वुजू से सगीरा गुना माफ होते हैं अब अगली हदीश यह दीश नमबर आठ है इस किताब की यह दीश नमबर आठ है और सही बुखारी के अंदर किताब वुदू के अंदर और सही मुस्लिम के अंदर किताब उतहारा के अंदर यह दीश मुदू है नहीं बुखारी मुस्लिम में मुदू है यह दीश रावी हैं अमर बिन यहिया अलमाजिनी अलमाजिनी अन अभी ये अपने वालिद अमर अपने वालिद यहिया से हिवाइद करते हैं एक जाहिया कहते हैं यहिया हजीस बियान कर रहे है कि आमर बनी अबूलहसंद के पास हाजिर हुआ शेहित को का माना होता हाजिर होना मैं हाजिर हुआ अमर बिन अबिलहस्थन के पास ये सवाल किया अब्लफ बिन जैद से अबिल्ल बिन जैद सहाइ ये रसूल है याया कह रहे है मैं हाजिर हुआ अमर के पस अमर ने अब्दुल्ला बिल्जाद से सवाल किया अन वुदू इन नभी असलम नभी असलम के वुदू के बारे में नभी असलम के वुदू के बारे में अब अब्दुल्ला बिल्जाद ने नभी असलम का वुदू करके दिखाया एक होते हैंना बता देना एक है practical करकर दिखाना जो practical होता है ये छीज़ इनसान के नक्ष में दिमाग में बैड़ जाती है इसके दिमाग में नक्ष हो जाती है तो फिर अब्दुल्ला बिन जैद में क्या किया पानी का परतन मंगवाया ये बरतन जब प्याला नुमा होता है, जैसे प्याला होता है न, इस प्याले की माने देख बरतन मंगवाया, दा मना मंगवाना, तौर प्याला, में माने पानी का प्याला मंगवाया ये बरतन मंगवाया, पतवद्दा लहुम, अब्दुल्ला ने, अब्दुला बिन जैद न कुंसा वुदू? वुदू अंडविजी श्लेंग, नभी लिश्लाम का वुदू? जिस तरह नभी लिश्लाम वुदू करते हैं वुदू करके दिखाया प्ड़िखा अला यदे उन्होंने डाला, मीचे अफ्रगा था, यहाँ अक्फा, दोनों का माना डालना, उन्डेलना, तो डाला उन्होंने अपने दोनों हातों पर मिनत तौरी, उस बरतन में से, उस प्याले में से, उस प्याले में से पानी को अपने हातों पर डाला फगसला यदेही और अपने दोनों हातों को धोया तलासन तीन बार अपने दोनों हातों पर मिनत तरूर उस प्याले में से इस बरतल में से पानी को फगसला यदेही तलासन और अपने दोनों हातों को तीन बार दोया सुमा दखला यदईही अब आगया फिर अपने हाथ को दाखिल किया बाद दुसके में यदध हुआ है बाद में यदईही अपने दाएं हाथ को दाखिल किया फित तौर उस प्याले में कमज मज़ा पुली की पीचे गज़र चुका है बस्तन शका और नाक में पानी चड़ाया बस तंसरा और नाक से पानी ज़डा सलासन तीन बार बिसला से गुरुफातिन तीन चिल्लो लेकर ये मुटी बरकर जब हम लेते हैं तो इसको गुर्फ कहते हैं बिसला से गुरुफातिन तीन चिल्लो लिए किसके लिए नाक में पानी दाखिल की, तीन दफ़ार टीन चल्लू के साथ , नाक और मुख को मिला कर इसमें पानी दाखिल कियाuda, teraz परक होगा एक शल्लू बहरे आप, आदा मुख में आदा नाक के उसके बाहर पहले कुली करें फिर नाक ओजार हएक फिर दूसरी दफ़ार से फिर तीसी तो तीन चिल्नों से ये दोनों काम हो जाएं और ये ज्यादा पसंदीदा और हफ्जल है ज्यादा बेहतर है तो मजमस किसी कहते हैं फुली करना इस्तिंशाप नाग में पानी चड़ाना और इस्तिंसार नाग को जारना स्मा दखला यदाहू की तोर फिर अपने हाथ को दाखिल गिया बरतन में फगास लवज़वसलासन चेहरे को तीन बार दोया अपने चेहरे को तीन बार दोया चेहरा बता दिया गिया शानी के शुरू से लेकर ठोड़ी तक और एक काम से दूसरे काम तक ये चेहरा पूरा दो तुमा दखला यदाहू यदाही फिर अपने दोनों हाथों को दाखिल किया बरतन में फगासलाहूमा मरताईन अपने दोनों हाथों को दो बार दोया इलाल मेरता कैन कोहनियों समेथ इस कोहनियों समेथ दो बार दोया अपने दोनों हाथों को इससे पहले तीन तीन बार था तीन बार हाथ दोए, तीन बार कुली, तीन बार नाथ में फानी दाखिल गया, तीन दफ़ा चेहरे को दोए, अब हाथ दोए जा रहे हैं, कोनी समेख? दो बार इसके मतलब मसायल में भी लिखाएंगे आपको, लेकिन थोड़ी सी बजाद ही हो जाए, कि आज़ा है वुजू में, किसी को एक बार, किसी को दो बार, किसी को तीन दफ़ा, दो ना जायज है, इसमें कोई फरेक नहीं पड़ता, बस एक बार से कम ना हो, तीन बार से ज्याद में दाखिल किया, अपने दोनों हाथों से सर का मसा किया, मसा किया, दोनों हाथों के जरीए, रास हूँ, अपने सर का, कैसे, वादबरा, दोनों हाथों से इकबाल किया, इकबाल यानि, दोनों हाथों के जरीए, सर की पिशानी से शुरू किया, पीछे तक ले गए, इंपाल पिंचे से आगे तक ले आए ये एकबाल और इदबार एकबाल के मतलब है शुरू के लेकर पीछे ले गए और इदबार के मतलब है पीछे से आए ले आए मरतन वाहिदतन एक बार मरतन वाहिदतन एक बार बाकि कान का जाहरी अंदरूनी और जाहरी हिस्सा बाहिर वाला हिस्सा इसकी वजात आग्या आएगी तुम्मा घसला रिजलाई फिर दोनों को दोया एक रिवायत में है बादा आ इनों ने इप्तदा की अब्दुल्ला बिन जाहिद में इप्तदा की बिमुकद्द मिरासी ही सर के मसे की इप्तदा की सर के शुरू से मुकद्दम कहते हैं सर के शुरू आले से बादा मसे की इप्तदा की बिमुकद्दमिरासिही सर के शुरू से अटादाः बाबहिमा अटाकि उन दोनों हाथों को ले गए इला कफाहू अपने गुद्धी तक कफा कहता है जाँ बाल खतम हो रहे होते हैं मीचे वाला हिस्सा जो अंदर को दबाबा होता है जाँ बाल खतम हो रहे होते हैं उसको अर्दू में गुद्धी कहते हैं और अर्भी में कफा कहते हैं जाँ बाल खतम हो रहे हैं तो उन दोनों हाथों को सर की पिशानी से शुरू किया इत्दा से और ले गए गुद्धी तक तो मरद्दा हुमा जहां से इप्तदा की थी पीछे से वापस लाए और ले आए बहां तक जहां से इप्तदा की यहां से इप्तदा की थी पीछे ले जाने की तो वापस भी यही पर ले आए यह मसा है और आगे रिवायत में आएगा कि कान का जाहरी हिसा और फिर उंगुटे से बाहर वाला हिसा कियी। लिकर अदीस में सरात मौजूद है सोगत एक रिभाइत में ये है अताना रसूल लास tulम अब्दुल्ला बिन जैर्द कहते हैं अल्ला के रसुलम हमारे पास है अताना हमारे पास है एक प्याले में तांबे का सुफर क्याते है तांबे को तांबे के प्याले में पानी भरकर रसूल लासलम के लिए में रखा अटाूर शिबु तस्त यह जो प्याला ना यह थाल से मिलता जुलता था यह प्याला जो है शिबु का माना मिलता जुलता तस्त थाल को कहते हैं यह प्याला थाल से मिलता जुलता था और सुफर कहते हैं तांबे का यह प्याला था जो थाल नुमा था इसमें हमने पानी डाला और अर्ला के रसूलम ने वुजू किया और वुजू का यह तरीका आपके सामें आदे है तक्रीबर मसाइल वही हैं दो ती मसाइल हैं जो बनते हम आपके लिखादेता हूं इस हदीश से पहला मसला तो यह निकलता है नमबर एक वुजू के आजा में से बाज को दो दफार बाज को तीन दफार दोना भी जाइज है वुजू में किसी वुजू को तीन बार किसी को दो बार दोना भी जाइज है नमबर दो दूसरे मसला सर का मुकमल मसा किया जाएगा सिर्फ एक बार नमबर तीन दोनों पाउं को दोना वाजिब है बक्या मसाइल वो यह जो उपर गुजर चुके है यह आज की हमारी क्लास थी यही पर हम आज की क्लास को खतम करते हैं आपके सवालाथ अगर हैं तो वो सवालाथ आप बिल्कल पूछिए इंशाला हम आपके सवालाथ का जवाब देंगे अगर मुम्किन हो तो वागि इंशाला जो मसाइल आपके सामने आए हैं वो मसाइल आप इनको माफूद करें याद करें समझें इस पर अमल पहरा हूं इंशाला जैसे जैसे यदिस पढ़ते जाएंगे आपके जितने भी सवालाथ हैं जो मसाइल हैं इंशाला वो हल होते चले जाएंगे इसलिए आगे बढ़ने की जुरुत नहीं हैं बहुत सारे मसाइल ऐसे होते हैं जो आगे आरे होते हैं और हम पहले पुछने की कोशिच कर रहे होते हैं तो इंशानला सबर के साथ आगे बढ़े आपके सारे सवाल इंशानला जिंदा रहे और आमने पढ़ लिया विजो वहल हो जाएंगे अल्ला की तो किसम मुझे नहीं लगता कि चैटान होगी तो अम्हारा हामिय नासर हो इसी दो खदीसों और मसाइल पर ही आज हम अब भी ख्लास को काम पजिर करते है सुम्हानक अल्लाहुमा वभी हम्दिका अश्यदु ला इलाह इला अंता अस्ताउ कि रुका बातु दूगे झाल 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 झाल